हेलो दोस्तो स्वागत है आपका ट्रेड एक्स में इस वीडियो में हम जानेंगे एंजल बन पर मार्केट ओडर के बारे में कि मार्केट ओडर क्या है और किस तरीके से हमस्का यूज कर सकते हैं और उससे पहले अगर आपने अभी तक एंजल बन पर अपना अकाउंट ओपन किया है तो लिंक के डिस्क्रिप्शन में उस लिंक पर किलिक करके आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं जैसी आप अपने एंजल बने के अकाउंट पर आओगे आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस दखाई देगा तो दोस्तो मार्केट ओडर को समझने के लिए हम यह यहाँ पर किसी भी इस टॉक्स को ओपन करेंगे एक्जामबल के लिए हम यहाँ पर एक्सेस बेंक को ओपन करते हैं एक्सेस बेंक पर किलिक किया हम बाय पर किलिक करेंगे बाय पर किलिक कहिने के बाद यहाँ पर हम किलिक करेंगे एडवांस ट्रेड पर किया आपके सामने इस तरीके का यहां पर interface आजाएगा आपके लिए top में दखाई देगी stocks की current price जो भी इस की current LTP चल रही होगी यहां पर आपके लिए exchange दखाई देता है किस exchange पर आपके लिए stocks को buy कहिना है normal order रेने देंगे यहां पर डालनी होती है हमाई लिए stocks को buy कहिना है अब limit order को किस तरीके से हम यूज़ करते हैं उसके ऊपर एक वीडियो बने है उसका लिंक आपको i button में मिल जाएगा तो आप उस पर click करके check कर सकते हैं कि हम limit order को किस तरीके से बाय करेंगे यहां पर हम quantity डालेंगे तो कौंटी डाल देते हैं एक और आपके लिए stocks को लॉंग टर्म के लिए बाय करेंगे आपके लिए यहां से सेलेक्ट कर सकते होगी आपके लिए इंटाडे में बाय करेंगे और आपको पूरे दिन प्रेंग में रहेगा यह आपका आउचीप कर रहेगा तो आपको अपको इमस्टी ऑडर आपकोष्गिव्थ और चार्डे अउन्दा की ख करेंगे भार करते हैं कितेशे यहसे में बाय करते लाएं कितने रिपा क्यूक्त अब लोगों को वहां समझा पर देनी पड़ रहे हैं तो उम्मीद द्वस्तु आप लोगों को समझ में आयोगा कि किस तरीके से हम मार्गेट ओडर का यूज कर सकते हैं मार्गेट ओडर का मतलब है कि जो इस ट्रॉक्स की करेंट प्राइच चल लए होती उसी प्राइच पर अगर माली इस ट्रॉक्स को बाय करना है तो हम यहाँ पर मार्गेट ओडर का यूज करते हैं और अगर आपके लिए अपनी प्राइच पर इस ट्रॉक्स को बाय करना है तो आप लोगों को यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसी तरह के वीडियो दिखने के लिए आप मारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो धन्यवाद